यह हैं वोईस टीवी न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं वोईस टीवी यूपी खबर सक्ष तेश पर मैं हूँ आपके साथ कोमल गुत्ता वोईस टीवी यूपी पर आपका स्वागत है सौशही अस्पताल में हुई 11 साल की बालिका की मौत डेंगू से बताई गई पीडित बतादे आरोप है इलाज को दर्थ से तडपती रही बच्ची न डॉक्तर ने की सुनवाई न एंबुलेंस की हुई काफी देर तक यवस था परिजनों ने कहा बहुत देर से हो रहा था दर्थ सास लेने में तकलीव भी हो रही थी बतादे मेडिकल कॉलेज के सो शही अस्पताल में इलाज के दोरान एक 11 साल की बच्ची ने दम तोड़ दिया वही उसके परिजनों का आरोप कि यहां डॉक्तर के पास गए तो सुनवाई नहीं हुई एंबुलेंस को कहा तो वहां भी सुनवाई नहीं हुई बच्ची ने दम तोड़ दिया बताए गया लाला हुनिवासी 11 साल की बच्ची को बीते दिन मेडिकल कॉलेज के सो शही अस्पताल में भरती कर आए गया था यहां आज उसकी हालत बिगड गई परिजनों का कहना था कि उसे दर्द हो रहा था डॉक्टर के पास गए तो कोई सुनवाई नहीं हुई फिर अंबुलेंस का इंदिजाम कराने को कहा वह भी नहीं हुआ इस दोरान बच्ची ने दम तोड़ दिया यहां कोई सुनवाई नहीं है फिलाल साफ साफ आरोप था यहां किसी भी प्रकार की कोई सुनवाई नहीं हुई अगर सुनवाई होती तो शायद बच्ची की जान बच जाती फिलाल परेजिनों का रूरोकर बुरा हाल था बच्ची परेजिनों कि दिखने नहीं है बहुत परेज्डरे से नहीं है रही है तो मैंने टोक्टर से बोला अब रोगी ने बोले के मैं हमने राइफर कर दिया इक प्रके लिए अश्यान और भुणव कवले बोला के आदा यहां खुनना नहीं मिला नहीं मिला उन्होंने बोल दियो से तो भूस कर दिया तो हम के कई गाड़ी आड़ी कि पिक बुए बबिश्चा करना थी वे वास्ता महीं पर देख भान मुले कई अधर आप अब बच्चा कहा है यहां पर दोक्टर आई नहीं रहे दर्द हो गार अब आए तनी दिक्का देरी वह सांच बिलकुर नहीं ले बारी और तो जब वह बॉन कर रहे हैं डोक्तर शुद्ध रहे हैं और बैसे अब आए अभी आ रहे हैं यह गंटावा तो एमुलेंज आई हैं अच्छा जो बिलेड के लिए बुला गया था वो क्या बतारे थे आप बिलेड के लिए मुझे नहीं जानकर ही और एक पिताजी कैसे मेरे में बहन हो गया थे तो वो आये कब दो खतब लुक्त बच्ची को र अच्छा ब्लेड की जरुवत थी प्लाजमा के लिए बोला के आओगा बो नहीं मिल पाया आपको कितना साल की बच्ची थी कितना साल की बच्ची थी कहां की रहने वाली वेटा आपको